एशिया कप 2023 हाइब्रिड मॉडल के तहट पाकिस्तान और श्रीलिंका में खेला जा रहा है भारत पाकिस्तान, श्रीलिंका, बांगलादेश, अफगानिस्तान और नेपाल के बीच 17 अगस्त तक मुकाबले खेले जाएंगे विश्वकप श्रीलिंका इस साल डिफैंडिंग चेंपियन है, जानिये इस साल कितनी है एशिया कप की प्राइज मनी, क्यों बीसिस्या इस टूर्नामेंट से एक भी रुपे नहीं कमाता है एशियन क्रिकेट काउंसिल ने एशिया कप 2023 की प्राइज मनी की घोशना नहीं की है साल 2022 में एशिया कप जीतने वाली टीम को डिल करोड रुपे प्राइज मनी दी गई थी वहीं, रनर अप टीम को 89 लाक रुपे मिले थे साल 2022 एशिया कप टी 20 फॉर्मेट में खेला गया था ACC के नियम के मताबिक यदि कोई ICC टूर्नामेंट उस साल वंडे फॉर्मेट में खेला जाएगा तो ये टूर्नामेंट भी वंडे फॉर्मेट में खेला जाता है वही यदि T20 विश्वक अप है तो उस साल पूल क्रिकेटर आकाश चोपड़ा ने अपने यूट्यूब चैनल पर शेर किये एक वीडियो में बताया है था कि ब्रॉडकास्ट राइट्स या अन्यमाध्यम से जो भी रेवेन्यू आता है उसे BCCI अपने पास नहीं रखता है नहीं करती और पैसे ले लेती है आपको बता दे कि भारत साथ बार एशिया कप जीत चुका है आखिरी बार भारत ने साल 2018 में रोहित शर्मा की कप्तानी में टीम इंडिया ने एशिया कप में जीत हासिल की थी साल 2022 में भारत फाइनल तक नहीं पहुँच पाय थी भारत को पाकिस्तान और श्रीलिंका से हार मिली थी फाइनल में श्रीलिंका ने पाकिस्तान को हरा कर एशिया कप छठी बार अपने नाम किया था